Welcome दोस्तों, आप लोगों को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज बात करेंगे इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ के थर्ड टी ट्वेंटी I के बारे में, जो कि खेला जाएगा कल शाम को ईडन गार्डन्स में। तो उससे पहले देख लेते हैं सेकंड टी ट्वेंटी I के प्रेडिक्शन के बारे में, जो कि मैंने पोस्ट किया था वीडियो। आइए चलिए देखते हैं।
हम लोग इसको भी लेंगे। ऋषभ पंत, ऋषभ पंत को आप ले सकते हो, अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगा तो आप ले सकते हो। हालांकि उतना अच्छा नहीं गया पिछले मैच, लेकिन आप लोग ले सकते हो, बहुत ही अच्छा प्लेयर है और कभी भी अच्छा खेल सकता है। तो अभी नहीं ले रहे हम लोग। रोहित शर्मा, विराट कोहली, इन दोनों को लेना ही है। सिंगल, हालांकि रोहित रोहित शर्मा बहुत अच्छा फॉर्म है और विराट कोहली का फॉर्म उतना अच्छा नहीं जा रहा है, लेकिन फिर भी लेंगे। ये बंदा मुझे लगता है इस मैच में अच्छा खेलेगा, मुझे कॉन्फिडेंस है कि विराट कोहली आज अच्छा खेलेगा। आप देखते हैं क्या होता है। और सूर्य कुमार यादव भी बहुत अच्छा लय में है, अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगा तो सूर्य कुमार यादव की भी आप ट्राई कर सकते हो। मार्स भी अच्छा खेला है, हालांकि आज मार्स को लाइन नहीं लेंगे हम लोग क्योंकि मिडिल ऑर्डर लेना है हमको, तो पावेल को लेंगे कि ये बहुत अच्छा हिटर है और बहुत अच्छा हिटिंग करता है।
तो आप लोगों ने देखा कि ये पिछले दिन का प्रेडिक्शन है जो कि 100% मतलब हो गया था। जो जो कहा था कोहली बोला था कि 100% रन बनाएगा, उसने रन बनाया। और हमारा भाई भी था, और पावल को बोला था वो भी अच्छा बैट्समैन है, वो भी रन बनाएगा। ऋषभ पंत को बोला था कि वो अच्छा प्लेयर है, वो रन बनाएगा। आप लोग विनिंग देख सकते हैं, ये टीम मैंने दिया था, ये जो चेस कैप्टन ऑफ विराट कोहली भाई, और ये विनिंग आप लोग देख सकते हो। ये मिनी ग्रैंड लीग विन हो गया इस टीम से, और ये ट्वेंटी टू थाउजेंड विन हो गया। तो आप जो जिसको भी फाइनल टीम चाहिए, फाइनल टीम हमारे टेलीग्राम में दिया जाता है, जिसको भी चाहिए वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक लिंक पे आके ज्वाइन कर सकते हो हमारे टेलीग्राम, अगर फाइनल टीम चाहते हो तो। तो आज बात करते हैं पिच के बारे में। तो पिच सेम ही है पिछले दिन के तरह, ज़्यादा मतलब स्पिनर को ज़्यादा मदद मिलता है पेसर की तुलना करें तो। और एवरेज स्कोर यहाँ पे 150 से 180 तक ही रहता है, लेकिन इंडिया ने बहुत अच्छा खेला पिछले दिन और 186 बनाया था। और आज भी, कल भी अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगा तो एक्सपेक्टेड है कि ऐसा ही कुछ बनाए। तो इस बात में ध्यान, इस बात को ध्यान में रख के टीम बनाना अपना। तो टोटल टी ट्वेंटी मैच यहाँ पे टेन दस खेला गया है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है चार और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीता है छः। तो ज़्यादातर एडवांटेज थोड़ा बहुत जो भी मिलता है वो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम को ही मिलता है। हाई स्कोर यहाँ पे पाकिस्तान ने बनाया था वर्ल्ड कप में और लो स्कोर बांग्लादेश ने बनाया था वर्ल्ड कप में। अगर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो डेढ़ सौ या उससे कम चार बार हुआ है, वन फिफ्टी से वन सेवेंटी तक तीन बार हुआ है, वन सेवेंटी से वन नाइन्टी तक दो बार हुआ है और वन नाइन्टी से ऊपर एक बार हुआ है। तो ज़्यादातर रन वन फिफ्टी से वन सेवेंटी तक रन यही रहता है कि वन फिफ्टी से वन सेवेंटी तक ही रहता है। अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करे तो करेगा तो हाईली चांस है वन सेवेंटी प्लस रन होगा, और अगर वेस्ट इंडीज़ फर्स्ट बैटिंग करेगा तो वन फिफ्टी से वन सिक्सटी तक या उससे कम भी हो सकते हैं, उससे भी ज़्यादा भी हो सकते हैं। एक्सपेक्टेड है कि वन फिफ्टी से वन सिक्सटी तक इसके अंदर ही रहेगा रन।
तो आइए बात करते हैं रिसेंट टी ट्वेंटी मैच के बारे में। अगर बात करें तो फर्स्ट टी ट्वेंटी इंडिया ने बहुत अच्छे से जीता था, हालांकि सेकंड में कैच छोड़ छोड़ के ऐसा हो गया था, मतलब जान हालत पे आ गया था इंडिया के मतलब फ़ैन को, फिर भी जीत गया इंडिया। भुवनेश्वर ने काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया था। अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में बात करें तो इंडिया ने बारह मैच जीता है, वेस्ट इंडीज़ ने छः मैच जीता है, नो रिजल्ट एक मैच था नाइनटीन मैच के अंदर। और बैटिंग फर्स्ट करते हुए इंडिया ने पाँच बार जीता है, बैटिंग सेकंड करते हुए इंडिया ने सात बार जीता है। और बैटिंग फर्स्ट करते हुए वेस्ट इंडीज़ ने दो बार जीता है और बैटिंग सेकंड करते हुए वेस्ट इंडीज़ ने चार बार जीता है। अगर इस ग्राउंड के बारे में बात करें तो टोटल तीन मैच खेला गया है दोनों के बीच में टी ट्वेंटी, जिसमें से तीनों मैच ही इंडिया ने जीता है। अगर रिसेंट पाँच मैच के बारे में बात करें दोनों के बीच में तो इंडिया पाँच में चार मैच जीते और वेस्ट इंडीज़ पाँच में एक मैच जीता है। लगातार तीन मैच लॉस हो गया है वेस्ट इंडीज़ का और इंडिया लगातार तीन मैच जीत के आ रहा है। अगर प्रोबेबल एक्साई के बारे में बात करें तो रोहित शर्मा खेलेगा इधर से, ईशान किशन आएगा रोहित शर्मा के साथ और विराट कोहली तीन नंबर पे। हालांकि ऋषभ पंत चार नंबर पे आ गया, सूर्या कुमार यादव पिछले दिन चार नंबर पे आ गया था, लेकिन ज़्यादातर टाइम ऋषभ पंत ही आता है चार नंबर पे। सो देखते कल क्या होता है। फिर वेंकटेश अय्यर, या मुझे लगता है कि मतलब ये लास्ट मैच है तो शार्दुल ठाकुर को मौका मिल सकता है वेंकटेश अय्यर की जगह, देखते क्या होता है। जो भी अपडेट आएगा वो मिल जाएगा आपको टेलीग्राम में। तो फाइनल टीम या जो भी अपडेट ये चाहते हो तो टेलीग्राम ज्वाइन ज़रूर करना, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उसमें से जाके ज्वाइन करना। और दीपक चाहर का मतलब फॉर्म उतना अच्छा नहीं गया, पहले मैच में भी विकेट नहीं लिया, सेकंड मैच में भी विकेट नहीं लिया। पहले मैच में शायद एक विकेट लिया था या नहीं लिया, जो भी हो एक विकेट लिया था शायद। तो कल तो बहुत मार पड़ गया उसको और बॉलिंग भी उतना अच्छा नहीं जा रहा था। सो मुझे लगता है कि उसको उस उसके जगह सिराज या आवेश खान जो भी एक खेल सकते हैं कल। फिर भुवनेश्वर कुमार ने बहुत अच्छा बॉलिंग किया था कल डेथ में और कैच भी छोड़ा था, हालांकि बहुत अच्छा बॉलिंग किया था। आर बिश्नोई, आर बिश्नोई हालांकि एक विकेट मिला कल, लेकिन बहुत अच्छा बॉलिंग किया था और मुझे लगता है आ, कल भी बहुत अच्छा बॉलिंग करेगा और विकेट भी लेगा एक दो। तो ग्रैंड लीग में कैप्टन भाई ज़रूर ट्राई करना बिश्नोई को, क्योंकि बहुत ही अच्छा गुगली डालता है और गुगली वेस्ट इंडीज़ के बैट्समैन बहुत ही बुरा खेलता है, तो ज़रूर ट्राई करना कैप्टन भाई और सिंगल लीग में ज़रूर लेना। यूजी चहल के बॉल पे कैच छुड़ा था एक, वरना दो विकेट हो जाता। हालांकि एक विकेट मिला था कल और ये भी इंपॉर्टेंट है सिंगल लीग के लिए, तो इसमें ध्यान रखना। हर्षल पटेल, हर्षल पटेल को विकेट ना मिला पिछले मैच में, लेकिन ये विकेट टेकर है, ये जब भी खेलते हैं विकेट लेता है। हमने आईपीएल में देखा है और फर्स्ट मैच में भी देखा है। फर्स्ट मैच में दो विकेट लिया था, हालांकि सेकंड मैच में एक भी नहीं लिया, लेकिन एक्सपेक्ट करेंगे लास्ट मैच में विकेट लेगा। इंजरी अपडेट देख लेते हैं। अक्षर पटेल के कोविड पॉजिटिव हो गया था, वो बाहर है टूर्नामेंट से, और के एल राहुल भी बाहर है हैमस्ट्रिंग की वजह से, वाशिंगटन सुंदर भी बाहर है।
तो चलिए बात करते हैं स्टैट्स और इम्पोर्टेंट पिक के बारे में। ईशान किशन, ईशान किशन मुझे लगता है कल भी और रोस्टन चेस के शिकार होंगे, क्योंकि ईशान किशन के खेलने के मतलब वो मुझे अच्छा नहीं लगता ईशान किशन का खेलने के धरन, तो मुझे लगता है कल भी फ्लॉप होगा। तो देखते हैं क्या होता है। अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगा तो ईशान किशन को आप ड्रॉप कर सकते हो, अगर सेक-, सेकंड बैटिंग करेगा तो आप ज़रूर लेना ईशान किशन को, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना। रोहित शर्मा हालांकि 19 रन बनाया था, लेकिन मुझे लगता है कल अच्छा कुछ बढ़िया रन बनाएगा, कल कल अच्छा रन बनाएगा। तो इसको कैप्टन वाइस भी ट्राई कर सकते हो आप सिंगल लीग या ग्रैंड लीग में। विराट कोहली, विराट कोहली को मैंने पहले ही कहा था कि इस मैच में वो अच्छा रन बनाएगा और 52 रन बना के दिया भी, और कल भी अच्छा रन बनाएगा। मुझे लगता है कल भी अच्छा रन बनाएगा विराट कोहली, क्योंकि उसका फॉर्म आना बहुत ज़रूरी है इंडिया के लिए, और मुझे लगता है वो, वो कल भी रन बनाएगा, ठीक है। तो आप ले सकते हो विराट कोहली को, ज़रूर लेना सिंगल लीग में, और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस भी ट्राई करना। सिंगल लीग में भी दे सकते हो captain vice. Rishabh Pant, Rishabh Pant last match 4 number पे बैटिंग करने आया था और फिफ्टी रन बना, फिफ्टी टू रन बना के चला गया। ऋषभ पंत अगर पहले इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो ऋषभ पंत को अब लेना, अगर सेट सेकंड बैटिंग करेगा तो वो 5 नंबर पे बैटिंग करने आएगा। सूर्य कुमार सॉरी वो, आ, 5 नंबर पे बैटिंग करने आया था कल। अगर, आ, सेकंड बैटिंग करेगा तो ऋषभ पंत को आप लेना चाहो ले सकते हो, अगर ज़्यादातर छोड़ दे, ड्रॉप करना, क्योंकि मुझे लगता है, अ, ईशान किशन, रोहित शर्मा, विराट कोहली में कोई एक फिनिश कर देगा मैच। सूर्या कुमार यादव हालांकि पिछले मैच 8 रन बनाया था, लेकिन ये बंदा बहुत ही अच्छे लय में है, मतलब जो वो ये आठ ये मैच छोड़ के बाकी सारे मैच में रन बनाए, मतलब बहुत ही अच्छे फॉर्म में। आप ओडीआई देख लो, आप टी ट्वेंटी I देख लो पिछले के, वो बहुत ही अच्छे फॉर्म में। अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो इसको ज़रूर लेना और अच्छे पिक रहेगा ग्रैंड लीग में captain vice, as a captain vice try ज़रूर करना इसको। और फिर वेंकटेश अय्यर, वेंकटेश अय्यर मिडिल में आके दोनों मैच में बहुत अच्छा खेल गया और एक, एक ओवर भी किया था पिछले मैच में। और मुझे लगता है थर्ड टी ट्वेंटी I में इसको, इसके जगह शार्दुल ठाकुर भी खिला सकते हैं, शायद खिला सकता है, तो इसको ध्यान में रखना। दीपक चाहर, दीपक चाहर बहुत ही पिछले दिन, अ, एक भी विकेट नहीं लिया, उससे पहले एक विकेट लिया था, उतना अच्छा खास परफॉर्मेंस नहीं था उसका। ये, अ, पावर प्ले में बॉलिंग करता है, अगर विकेट लेगा तो उसमें ही लेगा, वरना विकेट नहीं मिलता इसको। तो अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगा तो इसको लेना, अगर इंडिया फर्स्ट बॉलिंग करेगा तो इसको मत लेना दीपक चाहर को।
ये आप ले भी सकते हो क्योंकि ये स्विंग बॉलर है, स्विंग से विकेट भी लेता है, लेकिन पावर प्ले में अगर विकेट नहीं मिलता है इसको तो विकेट फिर भी विकेट नहीं मिलता इसको चार ओवर में। भुवनेश्वर कुमार ने काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया था और एक कैच भी छोड़ा था खुद के बॉल पे, तो बहुत ही अच्छा बॉलर है, तो आप लोग ले सकते हो इसको। और युजवेंद्र चाहल, युजवेंद्र चाहल ये ईडन गार्डन स्पिनर पीछे, तो युजवेंद्र चाहल और बिश्नोई दोनों को लेना है। और चाहो तो कैप्टन वाइस भी ट्राई करना ग्रैंड लीग में सिंगल जो जो भी है कैप्टन वाइस भी ट्राई करना, चाहल और बिश्नोई दोनों में से एक को। बिश्नोई मुझे लगता है बिश्नोई कल दो या तीन विकेट लेगा क्योंकि ये बहुत अच्छा गुगली डालता है, जो कि वेस्ट इंडीज़ के बैट्समैन गुगली बहुत ही बुरा खेलता है। तो देखते क्या होता है। हर्षल पटेल विकेट टेकर है, लेकिन हालांकि पिछले मैच विकेट ना मिला, लेकिन मुझे लगता है कि आज विकेट कल विकेट लेगा। और इसको भी आप लेना अपने टीम में, सिंगल लीग टीम में। और जो भी खेलेगा, शार्दुल ठाकुर खेल सकते हैं, तो आप उसका स्टैट्स देख सकते हो, ट्वेंटी फोर मैच में थर्टी वन विकेट है। और जो भी खेलेगा, अगर आवेश खान खेलेगा तो इसका हिस्सा आपको मिल जाएगा टेलीग्राम में, आप ज्वाइन हो सकते हो टेलीग्राम में, हमारे टेलीग्राम में। तो वेस्ट इंडीज़ के प्रोबेबल एक्सआई के बारे में अगर बात करें तो मायर्स मायर्स ओपन करेगा, ब्रैंडन किंग भी ओपन करेगा। हालांकि मायर्स पहले मैच थोड़ा बहुत अच्छा खेला, लेकिन कल फ्लॉप गया, और ब्रैंडन किंग दोनों मैच फ्लॉप गए हैं। तो मुझे लगता है कोई चेंज आने वाला है, ब्रैंडन किंग या मायर्स के जगह होप खेल सकता है, तो देखते हैं क्या होता है। फिर पुरान पुरान तो अलग ही लय में, हालांकि कैच छोड़ता है इसका, लेकिन फिर भी ये बहुत अच्छा रन बना के जा रहा है। दो दिन दोनों दोनों दिन ही बिश्नोई ने कैच छोड़ा, लेकिन ये रन बना के गया, एक कैच छोड़ा फिर भी रन बना के गया पुरान ने। और पोलार्ड से बहुत एक्सपेक्टेशन था पहले दोनों मैच में कि ये रन बना के जाए कोई अच्छा था, क्योंकि ये कैप्टन भी है और पहले भी देख चुके हैं कि वेस्ट इंडीज़ जब मुंबई मुसीबत में रहता है तब पोलार्ड आके रन बना के जाता है। तो ऐसा कुछ एक्सपेक्टेशन था पोलार्ड से, लेकिन वो ऐसा कुछ उभारा नहीं है पोलार्ड भी। रोवमैन पावेल रोवमैन पावेल को हमने बोल दिया कि बोल दिया था पहले T second T twenty I में कि रोवमैन पावेल बहुत ही अच्छा हिटर है और ये जब खेलेगा तो ये मतलब एक तरफा लेके जाएगा मैच को, तो वो भी हुआ, मतलब वो अच्छा खेल गया पिछले दिन, इसको मैंने बोल दिया था पहले ही। रोस्टन चेज रोस्टन चेज बहुत ही अच्छा बॉलर है और बैटिंग भी अच्छा करता है, हालांकि पिछले दिन बैटिंग मैंने बैट पे नहीं आया था, लेकिन फिर भी बहुत ही अच्छा बैट्समैन है। और बॉलिंग तो आप देख सकते हो, पिछले दिन तीन विकेट लिया था, उससे पहले दो विकेट लिया था, तो बहुत ही अच्छा पिक होगा कैप्टन के लिए, एज अ कैप्टन के लिए सिंगल लीग में बहुत ही अच्छा पिक होगा। और रोहित शर्मा, रोस्टन रोहित शर्मा और विराट कोहली रोस्टन चेस के बॉल पर ही ज़्यादातर आउट होता है।
तो इसमें इसको ध्यान में रखना। जेसन होल्डर, जेसन होल्डर हालांकि पिछले मैच में एक भी विकेट नहीं, ना, नहीं लिया था, लेकिन ये बहुत ही अच्छा बॉलर है और होप करते हैं कि, अ, कल विकेट लेगा कुछ भी और रन भी बना के जाए कोई। तो सिंगल लीग में आप ले सकते हो जेसन होल्डर को, बहुत इंपॉर्टेंट पिक होगा ये भी। आर शेपर्ड, आर शेपर्ड पिछले दिन एक विकेट लिया था लेकिन उतना खास कुछ कर नहीं सका। पिछले, उससे पहले भी, अ, बॉलिंग किया था लेकिन कुछ खा-, खास कर नहीं सका, तो आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। Odean Smith, Odean Smith as a bowler पिछले दिन एक बार बॉल किया था, एक बार, तो आप कह सकते हो मतलब इसको लेना मुझे नहीं लगता इसको लोगे कोई, इसको तो ड्रॉप ही कर दो सब। अकील हुसैन हालांकि दो मैच में एक भी विकेट ना ली-, नहीं लिया था, लेकिन ये बंदा बहुत ही काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया था और ये ले-, एक मात्र लेफ्ट हैंड बॉलर है वेस्ट इंडीज़ में, और इंडिया में काफ़ी सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं। अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो आप अकील हुसैन को ले, ले सकते हो क्योंकि ये बहुत ही अच्छा बॉलर है। हालांकि विकेट नहीं मिला दो मैच में, मैंने लिया था पिछले मैच में लेकिन विकेट नहीं लिया, लेकिन मुझे लगता है विकेट लेगा कल अगर खेलेगा तो। और शेडल कट्रोल या डी ड्रैक्स कोई भी एक खेल सकता है। कट्रोल ने दोनों मैच में एक एक विकेट लिया था। तो स्टार्स और इम्पैक्टिंग पिक के बारे में अगर बात करें तो ब्रैंडन किंग उतना उभारा नहीं है, पहले मैच में चार फिर ट्वेंटी टू, तो इसको आप ले भी सकते हो या नहीं, नहीं भी ले सकते हो क्योंकि ओपन करेगा। अ, काइले मायर्स पहले मैच में थर्टी कुछ अच्छे लाइन में थे पहले मैच में, फिर नाइन बनाया, मतलब कंसिस्टेंसी नहीं है रन बनाने, बनाने में। निकोलस पुरान, निकोलस पुरान बहुत इंपॉर्टेंट पिक होगा क्योंकि ये पहले मैच में सिक्सटी वन बनाया, फिर सिक्सटी टू बनाया सेकंड मैच में, और तीन नंबर पे बैटिंग करने आएगा और बहुत इंपॉर्टेंट है वेस्ट इंडीज़ के लिए निकोलस पुरान। तो अब इसको ट्राई करना है as a captain vice grand league में। रोस्टन चेज, रोस्टन चेज को मतलब अब क्या, इसको तो ड्रॉप नहीं करना पड़ेगा, मतलब ड्रॉप ही मत करना कोई भी टीम से, मतलब ग्रैंड लीग बोलो या सिंगल लीग जो भी टीम बनाओ। रोस्टन चेज पहले मैच में दो, दो विकेट लिया था, फिर तीन विकेट लिया था। हालांकि पिछले सेकंड मैच में, अ, बैटिंग करने का मौका नहीं मिला, लेकिन फर्स्ट मैच में मिला था, चार रन बना के आउट हो गया था, लेकिन बहुत ही अच्छा बैट्समैन भी है ये, तो इसको ज़रूर लेना और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। एज अ कैप्टन आप सिंगल लीग में ट्राई भी कर सकते हो। रोवमैन पावेल, रोवमैन पावेल ऐसा है कि मतलब ये जब बैटिंग करता है तो एक तरफा चलता है सब कुछ, ये बहुत ही अच्छा हिटर है और इसको भी लेना अपने सिंगल लीग टीम में, बहुत अच्छा पिक होगा इस, ये भी। केरन पोलार्ड, केरन पोलार्ड से उम्मीद बहुत थी लेकिन ये उसी तरह उभरा नहीं है, तो अगर वेस्ट इंडीज़ फ़र्स्ट बैटिंग करेगा तो आप ले सकते हो, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप ले भी सकते हो ना भी ले सकते हो। ग्रैंड लीग में लेना दो एक ग्रैंड लीग में किरण पोलार्ड को, क्योंकि ये अच्छा खेल सकता है। जेसन होल्डर, जेसन होल्डर हालांकि विकेट नहीं मिला लेकिन चार बार बॉल किया था और मुझे लगता है कल विकेट लेगा, ये रन भी बनाएगा, तो आप सिंगल लीग में इसको ज़रूर लेना जेसन होल्डर को। अकील हुसैन, अकील हुसैन के कल सब लोग ड्रॉप करके आएगा, कोई भी नहीं लेगा, लेकिन ये अगर खेलेगा तो आप लोग आप ज़रूर लेना, क्योंकि ये एकमात्र लेफ्ट हैंड ऑर्थोडॉक्स है और इंडिया में काफ़ी सारे राइट हैंड बैट्समैन हैं, तो किसी का भी विकेट ले सकता है, तो आप ज़रूर लेना अकील हुसैन को अगर मेरे तरह रिस्क लेना चाहते हो तो सिंगल लीग में। मैं तो लूँगा अकील हुसैन को कल में, कल के मैच में। ओडियन स्मिथ, इसके बारे में कुछ नहीं बोलेंगे क्योंकि ये पहले मैच में दो बार बॉल किया था और कल एक बार बॉल किया था, इसको मतलब मतलब ड्रॉप ही कर देना, इसको तो नहीं लेना भाई कोई भी। आर शेफर्ड, आर शेफर्ड ने पहले मैच में एक विकेट नहीं लिया था लेकिन कल एक विकेट लिया था तीन ओवर बॉल करके, और आप ले सकते हो अगर चाहो तो। शेल्डन कॉट्रल, शेल्डन कॉट्रल ने एक बार मेडल डाला था कल और एक विकेट भी लिया था और उससे पहले एक विकेट लिया था, तो अच्छा पिक रहेगा अगर इन वेस्ट इंडीज़ के कोई कोई बॉलर लेना चाहते हो तो कॉट्रल को लेना। और आ, कल हालांकि लास्ट मैच है इसलिए बहुत चेंजेस भी आ सकता है, तो जो कोई भी खेलेगा इसमें से आप स्टार्स देख सकते हो, ड्रैक्स या होप खेल सकता है, तो जो भी अपडेट आ जाएगा वो टेलीग्राम में मिल जाएगा, तो फाइनल टीम उधर ही आएगा, तो आप लोग टेलीग्राम में ज़रूर ज्वाइन हो जाना। तो चलिए बात करते हैं DREAM11 TEAM के बारे में। तो यहाँ पे निकोलस पुरान जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और इसको लेना है क्योंकि रिस्क नहीं ले सकते हम निकोलस पुरान से। और ऋषभ पंत हालांकि लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा रन बनाया था, अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगा तो आप इसको ले सकते हो, और अगर सेकंड बैटिंग करेगा तो आप ईशान किशन को ले लेना। तो अभी मैं ईशान किशन को ही ले रहा हूँ। और यहाँ से रोहित शर्मा, विराट कोहली, ये दोनों इंपॉर्टेंट पिक रहेगा और इसको दोनों, इस दोनों को लेना है। और आर पावेल को, आर पावेल बहुत ही अच्छे लय में है और बहुत अच्छा हिटर है, तो कुछ भी कर सकते हैं, तो इसको लेना ज़रूर। फिर बात करते हैं यहाँ से होल्डर को लेना और रोस्टन चेस का तो लेना ही है। और यहाँ से युजवेंद्र चाहल, हर्षल पटेल और बिश्नोई और भुवनेश्वर कुमार को ले, कुमार को ले लेना यहाँ से, ठीक है। तो अभी के लिए मेरा टीम यही रहेगा।
अभी के लिए मेरा टीम यही रहेगा। अगर ये हमारा फाइनल टीम नहीं है, जो फाइनल टीम मिलेगा लाइन अप के पंद्रह मिनट बाद जो कि आ जाएगा टेलीग्राम में, तो आप लोग जो भी फाइनल टीम चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और कमेंट सेक्शन में भी मैं दे दूँगा। तो थैंक यू फॉर इतना कमेंट करते हो तुम लोग, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिल से। और मैं ट्राई करूँगा और भी अच्छा प्रेडिक्ट करने की और और भी अच्छा प्रेडिक्शन लाने की। तो थैंक यू फॉर एवरीथिंग।